नमस्कार मैं अनुष्का बिहारी नीउस में आपका स्वागत है आज शाम तक की खबरों को जानने से पहले एक नज़र डालते हैं अब दब की सोग उपर आज मनाया जारा है नेशनल डॉक्टर्स डे पंचाचनाओं में कोलिंग बूथ बनाने को लेकर नया आदेश हुआ जारी सारे चार अजार से जादा पदों पर असिस्टन प्रोफेसर की बहाली के लिए 15 जुलाई से होंगे इंटर्व्यू राज के 11 जिलों के लिए मौसन विभाग ने जारी किया औरेंज अलग पढ़ना के आई जी आई एमस में जल्द शुरू होगी कोरोना वाइरस की जीनोम सिक्वेंसिंग तो आई अब जानते हैं खबरे विस्तार से आज मनाय जा रहा है नेशनल डॉक्टर्स डे दर्ती के भगवान कही जाने वाले डॉक्टर्स के लिए आज का दिन खास है क्योंकि आज का दिन लोगों को जवनदान देने वाले डॉक्टरों के लिए समर्पित है कोरोना काल में जिस तरह अभी तक दिन रात एक करते हुए अपनी जान की परवाग किये बगएर डॉक्टरों ने काम किया है ऐसे में उन्हें भगवान कहे जाने की प्रासंगिक्ता और भी मजबूत हो जाती है आपको बता दे कि इसे मनाने की पीछे कावी एक इतिहास है आज ही के दिन देश के महान डॉक्टर विधान चंदर रॉय का जन्म दिन और पुनिती थी दोनों ही है उन्हें चिकित्सा किछित में अबुद्पूर्ण योगदान देने के लिए भारत रतन से भी समानित किया जा चुका है वहीं वश्यमंगाल के दूसरे मुख्यमंत्री तक भी ये रहे थे इसलिए उनके समान में ही देश भर में आज के दिन हर साल डॉक्टर्स दे मनाया जाता है इस दिन लोगों को हमारे जीवन में डॉक्टर्स और स्वास्त कर्मियों के युगदान के बारे में याद दिलाया जाता है इस साल National Doctors Day का थीम पडिवार के डॉक्टरों के साथ भविश का निर्मान है डाज के 11 जिलो के लिए मौसम विवाग ने जार किया ओरेंज अलर्ट सुवे बिहार में बीते 2-3 दिनों के दोरान अधिकान से हिसों में मौसम शुस्क बना रहा धूप खिरने के कारण गर्मी के जैसे स्थिती बने रही मगर अगले 3 दिनों तक बारिश होने के आसार फिर से बन गया है पटना मौसम विग्यान के इंदर के दोरा दी गई जानकारी की मुताबिक उत्तर बिहार के अधिकान से जिलों में अगले 3 दिनों तक भारी बारिश होने की संभावना है जिसे लेकर ओरेंज अलर्ट जारी किया गया है दरस्तर दाज की पुर्वी और उतरी हिस्से में लगतार संभानी बादल बन रहे है साथी उतरी छेतर से मौनसून की अक्षिय रिखा गुजर रही है जिस कारण अगली 22 घंटों की दोरान हिमाले की तलहटी से जुरे बिहार के जिलों में भारी बारिश हो सकती है इसे लेकर भागलपूर, कटिहार, पुर्णिया, किशिंगंज, ररिया, शिवहर, सुपॉल, दर्भंगा, सितामडी, पुर्वी और वश्यमी चमपारन में गरजन की साथ अतिव रिस्टी की चेतावनी जारी हुई है या इससे ती कल शुक्रवार तक बनी रह सकती है मत्से विभाग में कारेरत कई अफसरों का किया गया तबादला, विहार में इन दिनों अलग-अलग विभागों में तबादले का दोर जारी है इसक्रम में अपसरकार के पशुई वं मत से पालन विभाग के कई कर्मियों और अपसरों का बड़े पैमाने पर ट्रांसफर किया गया है डेरी फिल्ड अपसर, डेरी टेकनिकल अपसर समेत कई पदाधिकारियों का च्रांसफर हुआ है पंचाय चुनाव में पोलिंग बूथ बनाने को लेकर जारी हुआ नया आदेश बिहार में 35 पंचाय चुनाव को लेकर डाज निर्वाचन आयोग ने पोलिंग बूथ बनाने को लेकर आदेश जारी किया है अब किसे भी पंचायत में वर्तमान मुख्य मंत्री के घर के 100 मीटर बाद ही पोलिंग बूथ बनाय जाएंगे साथ साथ नए नए सरकारी भवनों का प्डियोग भी पोलिंग बूथ बनाने के लिए किया जाएगा इसके लिए आयोग ने सभी डियम को 5 जुलाई तक सभी डिटेल देने और एवीम को ठीक करने के निर्देश जारी किया है आपको बताते चले कि आयोग के द्वारा जुलाई महिने के अंदर ही तयारियों की रिपोर्ट मागे जा रहा है साथ ही आयोग के सुत्रों की मताबिक 3 अगस्त को 5 चुनाव के लिए अधिस सूचना जारी की जा सकती है ऐसे में यह तयमाना जारा है कि 10 चुनों में होने बाला पट्चा चुनाव की शुरुआत अगस्त महिने से हो सकती है संपत्ती का ब्यौरा नहीं देने वाले सरकारी अधिकारियों पर होगा सरकार के मुख्य सचिव तिरपुरारी शिरन ने सभी विभागों के अपड़ मुख्य सचिव प्रधान सचिव और डीजीपी को एक पत्र लिकर का है कि हर साल सभी सरकारी अधिकारियों और कर्मियों को दिसंबर के बाद फरवरी तक अपनी हर तरह की संपत्यों से जुरी जानकारी सरकार को देनी है इसके अलावे मकान, फ्लैट या गारी जैसे अचल संपत्यों की जानकारी भी एक महिने के अंदर देने होगी इसके अलावे कोई अधिकारी अगर दो महीने की वेतन राशी से ज्यादा रुपे के सामान को खरीता है तो उसके जहनकारे भी सरकार को महीने भर के अंदर देनी होगी ऐसा नहीं करने वाले सरकारी सेवकों पर अनुशासनिक कारवाई के साथ आप्राधिक मुकदमा भी दर्श किया जाएगा पटना के IGIMS में जल्द शुरू होगी कोरोना वाइरस की जीनोम सिक्वेंसिंग कोरोना वाइरस अपना रूप बदल बदल कर लोगों के जीवन में आफ़त ला रहा है इसके लिए दुनिया भर में इसके जीनोम पर शोध किये जा रहा है अब शोध करने के मामले में एक नाम अपने बिहार का भी होगा क्योंकि जल्द ही पटना के आईजी आईएमस अस्पताल में कोरोना वाइरस की जीनोम सिक्वेंसिंग के लिए लैब शुरू होने बाला है यह देश का आठवा केंद्र होगा यह लैब अतियादुनिक मॉलिकूलर जेनेटिक लैब होने बाला है यहां की जाच से रिपोर्ट देखने के बाद ही जीनोम सिक्वेंसिंग की अनुमती देंगे इसे एक फाइदा यह होगा यह विहार के लैब में ही कोरोना के नए इस्ट्रिंड का पता डॉक्टर आसानी से लगा सकते है मुझदपरपूर में कैंसर अस्पिताल के लिए टाटा मैमोडियल सेंटर और विहार सरकार के बीच हुआ करार विहार की मुझदपरपूर जिले में SKMCH परिसर में प्रदान किये गए 15 एकर जमीन पर अत्यादूनिक कैंसर अस्पिताल का निर्मान होना है इसके लिए टाटा मैमोडियल सेंटर और विहार सरकार के बीच बीतिरीन सचीवाले सबागार में एक संजवता हुआ है संजवते की मताबिक कैंसर अस्पिताल इबं अनुसंधान केंदर मुझदपरपूर में सौब बेट तयार किये जाएंगे जिसे टाटा मैमोडियल सेंटर परमानु उर्जय मंतराले की द्वारा पूर्ण स्वायत्ता की साथ मुंबई में सिर्थ टाटा मैमोडियल अस्पिताल की तरह ही चिलाया जाएगा इसके लागत 300 करोर होगी यहां सर्जिकल आनकॉलोजी, मेडिकल आनकोलोजी, रैडियसन आनकोलोजी, रेडियोलोजी, पैथोलोजी, सुक्षमजी विग्यान, जैवरसायन, निवारक आनकोलोजी और उपशामक चिकित्सा की सुगिदा रहेगी इसके अलावे सरकार की द्वारा भी विवन कोर से यूजी और पीजी करने की विवस्ता यहां की जाएगी इसके अलावे गडीब मर्जों को मुफ्त में इलास कराने के लिए अस्पताल को सरकार आर्थिक मदद भी करेगी जदियो रास्ट अध्यक्ष ने कही जिला कमीटी में महलाओं को आरक्षन देने की बाद जनतादल युनाइटेट के जिला ध्यक्षों की दो दिवस्य बैठक के अंतिम देन बुदवार को जदियो के रास्ट अध्यक्ष रसीपी से इने बड़ी बात कही है उन्होंने जिला ध्यक्षों को सभी जिला कमीटी में एक तिहाई महलाओं को शामिल करने का निर्देश दिया है जिस तरह से प्रदेश कमीटी में महलाओं को जगा मिलती है वहें इस बैठक में मुक्रूप से पार्टी की आर्थिक इस्सिती मजबूत करने पर भी चर्चा हुई जिसमें रास्टी अध्यक्ष ने फैसरा लेते हुए कहा कि 2024 के लोग सभाचुनाओं और 2025 के बिहार विधान सभाचुनाओं को ध्यान में रखकर 16 से 31 जुलाई के बीच सहयोग राशी संग्रा अभियान चलाया जाएगा इस अभियान को सफल बनाने के लिए प्रदेश जिला प्रखंड एबंबंचाद से लेकर बूत इसतर तक कमीटी बनाया जाएगी इसके लिए पार्टी के सभी मंत्री सांसद विधायक एवं विधान पारजद आधी को खास जिम्मेदारी सौपी जाएगी भ्यान में आज से शुरू हुआ वैक्सिनेशन का महा अभियान राज में आज से टीका करन का महा अभियान शुरू किया गया है इसके तहट अप से लेकर 6 महीने में 6 करोर लोगों को कोवीड वैक्सिन लगाने का टार्केट रखा गया है इस बारे में स्वास्ते मंत्री मंगल पांडे ने बताया है कि महा अभियान में हर दिन ज्यादा से ज्यादा लोगों को ठीका लगा सके इसके लिए केंद्रों की संख्या बढ़ा दी गई और बड़ी संख्या में स्वास्ते कर्मियों को भी तैनात किया गया है अभियान को लेकर केंद्र सरकार ने भी ततकाल लूप से बिहार को 7 दसबलब 7-5 लाग डोज वैक्सिन की खेव भेजी है वही रविवार से सोमवार के बीच 10 लाख और खेव बिहार को मिलने वाली है गउरतलब है कि करोना की तिस्री लाहड आने के अंदेशे से बिहार सरकार पहले ही राज के लोगों को सुरक्षा के लिए वैक्सिनेटेड कराना चाहती है ताकि नुकसान कम हो सके चपरा जेल में मोवाईल मिलने के बाद अब प्रशासने की बड़ी कारवाई बीते दो दिन पहले ही सोसल मीडिया पर चपरा मंडलकारा का एक वीडियो सोसल मीडिया पर काफी वाइरल हुआ जिसमें एक बैरक में सजाकार रहे कैदियों को खुले आम और बेफिक्र मोवाईल फोन से बाचित करते हुए दिखा गया जिसके बाद जिला प्रशासन की किरकिरी हो रही थी इस मामले में अब प्रशासन ने बड़ी कारवाई करते हुए मंडलकारा के दो उपकक्षपाल को सस्पेंड कर दिया है इस मामले में आगे बड़े अधिकारियों पर भी गाज गिर सकती है इसे एक दिन पहले भी हुए जाच में बैरक से जमीन में दवाकर रखे शेह फोन मिलने की बाद सामनी आये थी मगर बुदवार को सुबा चार बजे डियम और एसपी दोरा जेल में की गई जाच में कुछ भी बरामद नहीं हुआ है ऐसे में प्रशासन इस मामने की जाच कर बड़े अधिकारियों पर भी कारवाई कर सकता है जनता दल युनाइटेट के कदावर नेता वा दरभंगा की कुछ इसवर स्थान विधानसभा सीट से विधायक शसी भूशन हजारी का निधन आज अचानक से हो गया उनके निधन से जदियों खेमे में और बिहार के सियासे गलियारे में शोक की लहर शा गई है कदावर नेता की मृतियों पर वियार विधानसभा में उपाध्यक्ष और सीनियर लीडर महिस्वर हजारी समेत कई जदियों नेताओं ने अपनी शोक संवेदना को व्यक्त किया है जानकारी की मुताबिक बे लंबे समय से हैपेटैटिस बी से ग्रसित थे और दिल्ली के गंगा राम अस्वताल में इलाज रत थे जहां इलाज क्रम में ही उन्होंने अपनी अंतिम सासे ली बताते चले कि भाजपाचोर जदियों में शामिल शसी बूसन हजारी ने लगतार तीन बार विधान सबच राओं में जीत हासल के थी पटना मेट्रो निर्मान के रास्ते में पढ़ने वाले मकानों को तोड़ने का जारी हुआ आदेस राज़ानी पटना के लिए मेट्रो परियोजना एक महत्वा कांग्शी परियोजना है जिसके लिए लेंड प्लान का काम किया जा रहा है इस क्रम में कंकरबाग के मलाही पकरी में अतिक्रमन की कारण परेशानी हो रही है जिसे लेकर पटना मेट्रो कॉर्पोरेशन के साथ हुई बैठक में जिलाधिकारी ने अतिक्रमन हटाने का आदेस अधिकारियों को दिया है डियम ने कहा कि मेट्रो के रास्ते में जो भी अवैद रूप से बने पक्के मकान बने हुए है उन्हें तोड़ने की कारवाई जल्द से जल्द किया जाए इसके साथ ही रहयती भूमी के लिए मुल्ली निर्धारन के लिए 6 सदस्य टीम भी बनाई गई है इसके लिए सरकारी 648 पदों पर असिस्टन प्रोफेसर की नियुक्ति के लिए 15 जुलाई से इंटर्विव प्रकिरिया की शुरुआत होगी सबसे पहले अंगेका विशय के चार पदों के लिए 12 अभियर्थियों को साक्षातकार में शामिल होने का मौका मिलेगा वहीं बिहाराज अभियर्थियों को डाक इमेल वब वेबसाइट के जड़िये सूचना भेजी जारी है यह इंटर्विव आयोक के आफिस में लिए जाएंगे अभियर्थियों को जरूरी दस्तावेजों के साथ ही कॉल लेटर को भी लाना होगा साथ ही साथ 72 गंटे पहले कोरोना जाच अताबिक हिंदी और अंग्रेजी के अलावे छेत्रे भाशाओं वोचपुडी पाली प्राकिरत आदी विशेओं के लिए इंटर्विव ले जाएंगे बताते चले के 4648 पदों के लिए कुल 60,000 आवेदन आये हैं भूमनेशर कुमार ने दोनी को बताया सब के लिए खास तीम इंडिया के तेजगिनबाद भूमनेशर कुमार स्रिलंका दौरे के लिए इंडियन क्रिकेट टीम का उपकपतान बनाये गए है इस सीरीज की शुरूआत से पहले भूमनेशर कुमार ने पुर्व कपतान ही श्यांदार इंसान है आप किसी से भी पूछ लेजिए वह दोनी के बारे में यही बात कहीगा देशबर में लगतार चौटे दिन 50,000 से कम आये अक्टिव मामले आए हैं वहें इस दौरान एक हजार पाथ लोगों की मौत हुई है इस दौरान कुल 16588 मरीज रिकवर भी हो हैं जिसके बाद देशबर में कोरोना के एक्टिव मरीजों की संख्या पाथ लाख तैस हजार 277 हो गई है वही बाद अगर बिहार की करें तो बिहार में बीते दिन तो चले बढ़ते हैं आज के सवाल क्यों और आज के सवाल कुछ इस प्रकार है कि आपके अनुसार आज National Doctors Day के अफसर पर आप अपने शब्दों में डॉक्टरों का किस तरह शुक्रिया अदा करना चाहेंगे आप अपने जवाब हमें कमेंट सक्षन में कमेंट करके जरूर बताया और बिहार से रेक अपडेटे डाने के लिए जुरे रहें बिहारी नियूस के साथ तब तक के लिए नमस्कार